नमस्कार बच्चों, e-हिंदीशाला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं। आज हम जानेंगे झाँसी की रानी कविता का दूसरा भाग। हमने पिछली कविता में जाना कि किस प्रकार से मनु यानी कि छबीली झाँसी की रानी लक्ष्मीबाई बनकर आई और उनका विवाह राजा गंगाधर राव के साथ हुआ। किस प्रकार राजा की मृत्यु के बाद उनसे झांसी छीन ली गई और उन्होंने किस प्रकार से अंग्रेजों के अत्याचारों का सामना करना शुरू किया और भारत की जनता पर किस प्रकार के अत्याचार थे जो अंग्रेज कर रहे थे, वो हमने पिछले भाग में जाना था। तो आइए आज जानते हैं आगे की कहानी, क्या हुआ झांसी की रानी के साथ। रानी रोई रनिवासों में, बेगम गम से थी बेजार, उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार, सरेआम नीलाम चापते थे अंग्रेजों के अखबार, नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के लो नौ लख हार। बच्चों, इसका मतलब है कि जो रानियां थीं और बेगम थीं, बेगम होती हैं जो बादशाह होते हैं उनकी पत्नियां और राजा की होती है रानी। तो दोनों ही अपने अपने दुखों में डूबी हुई थीं क्योंकि उनके कपड़े और गहने अंग्रेज़ों ने लेकर बाज़ारों में नीलाम कराने शुरू कर दिए थे, क्योंकि वो कोई भी कीमती चीज़ हम लोगों के पास नहीं छोड़ते थे, हर कीमती चीज़ पर कब्जा कर लिया करते थे। यूं पर्दे की इज्जत परदेशी के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इसका मतलब है कि इस प्रकार से जो पर्दे में रहने वाली होती थी महिलाएं, उनकी इज्जत भी बाज़ारों में इस तरह से नीलाम होने लगी थी। उनके जो कपड़े और गहने थे वो बाज़ारों में बिकने लगे थे। हमने बुंदेलखंड के हर बोलों के मुख से सुना है कि एक रानी थी जो वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना धूधू पंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। बच्चों, इसका मतलब है कि महलों में और कुटियों में दोनों में ही, कुटिया माने की झोंपड़ी, झोंपड़ी में रहने वाले लोग अंग्रेजों के सताए हुए थे, वो दुखी थे बहुत ज़्यादा, और जो महल में राजा रहते थे वो अंग्रेज़ों के द्वारा अपमानित किए गए थे। और साथ ही साथ में जो सैनिक थे उनके मन में अपने पुरखों का अभिमान आज भी था। उन्हें याद था कि किस तरह से उनके जो पूर्वज थे वो युद्ध में लड़ा करते थे। उन्होंने किसी के आगे झुकना नहीं सीखा था। इतने में नाना साहेब और जो थे उन्होंने युद्ध करने के लिए सामान जुटाना शुरू कर दिया। अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध के लिए उन्होंने सामान जुटाया। उधर इससे पहले ही जो छबीली थी, छबीली कौन है? लक्ष्मीबाई, उन्होंने भी युद्ध का आह्वान कर दिया। उन्होंने युद्ध के लिए ललकार लगा दी। हमने बुंदेलों के मुंह से सुना है कि रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थीं।
महलों ने दी आग, झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटें छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी। बच्चों, इसका अर्थ है कि महलों में और झोंपड़ियों में एक तरह से ही अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत छिड़ चुकी थी, यानी गरीब और अमीर का जो फ़र्क था वो खत्म हो गया था, सभी ने उनके खिलाफ बगावत कर दी थी। ये स्वतंत्रता की जो चिंगारी थी उनके मन में अपने आप जगी थी, इसे जगाने के लिए किसी की आवश्यकता उन्हें नहीं पड़ी थी। झांसी, दिल्ली, लखनऊ, कानपुर, मेरठ, पटना सब जगह पर उनके खिलाफ बगावत छिड़ चुकी थी। जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इसका मतलब है कि जबलपुर, कोल्हापुर इत्यादि जो स्थान है यहाँ पर भी उनके खिलाफ बगावत की जो आवाज़ें हैं वो सुनाई पड़ने लगी थीं। हमने सुना है बुंदेले हर बोलों के मुख से कि एक ऐसी रानी थी जो कि वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में गई वीरवर आए काम, नाना धूधू पंत तातिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे इनके नाम। यहाँ पर इन सभी लोगों के नाम दिए गए हैं जो कि इस स्वतंत्रता के युद्ध में जो हम लोगों ने लड़ा था उस समय अंग्रेज़ों के खिलाफ, उसमें लड़ते लड़ते शहीद हो गए, अंग्रेज़ों के साथ युद्ध करते समय मृत्यु हुई जिनकी। तो इन सब लोगों को जो भारत का इतिहास है उसमें याद रखा जाएगा। आप अभी भी पुस्तकों में इनके बारे में पढ़ते हैं। तो आगे कहते हैं, लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। भारत के इतिहास में इन सभी के नाम अमर रहेंगे, लेकिन इस समय अंग्रेज़ों के लिए वो जुर्म कहलाती थी जो उन्होंने अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी। हमने सुना है कि जो रानी थी लक्ष्मीबाई, वो वीर सैनिकों की तरह, वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ पहुँचा आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद आसमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा उसे अजब हैरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इसका मतलब है कि हम झांसी के युद्ध के मैदान में चलते हैं, जहां रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों के बीच में एक पुरुष की तरह से युद्ध करने के लिए खड़ी हुई हैं। उसी समय लेफ्टिनेंट वॉकर युद्ध करने के लिए वहां आगे आ पहुंचा। सैनिकों के बीच में से वो आगे बढ़ने लगा। रानी ने भी अपनी तलवार खींच ली और उन दोनों के बीच में माया महायुद्ध छिड़ गया। रानी की वीरता को देखकर वॉकर को बहुत हैरानी हुई। उसने तो सोचा था कि वो एक स्त्री से युद्ध कर रहा है, उसे आसानी से हरा देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रानी के सामने वो टिक नहीं पाया और घायल होकर वहां से भाग खड़ा हुआ। हमने बुंदेले हरबोलों के मुख से सुना है, एक रानी ऐसी थी जो वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। रानी बढ़ी कालपी आई कर सौ मील निरंतर पार, घोड़ा थक कर घिरा भूमि पर गया स्वर्ग तत्काल सिधार। यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार, विजयी रानी आगे चल दी किया ग्वालियर पर अधिकार। अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आगे कवित्री कहती हैं कि रानी अब आगे बढ़ने लगी और लगातार सौ मील घोड़े घोड़े को दौड़ाती हुई वो कालपी जाकर पहुंच गई। घोड़ा थक कर धरती पर गिर गया क्योंकि वो इतनी लंबी यात्रा से थक चुका था। थक कर जब वो धरती पर गिरा तो उसकी मृत्यु हो गई। यमुना के तट पर फिर से रानी के साथ अंग्रेजों का युद्ध हुआ। रानी ने उन्हें हरा दिया। युद्ध में विजयी होकर रानी फिर से आगे चल पड़ी और उन्होंने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया। जब रानी ग्वालियर जा पहुंची तो जो अंग्रेजों का मित्र था राजा वहां का ग्वालियर का, उसने डर के मारे वहां की राजधानी छोड़ दी और वो भाग खड़ा हुआ। हमने बुंदेलखंड के बुंदेलों के मुख से सुना है कि रानी वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। विजय मिली पर अंग्रेजों की सेना फिर घिर आई थी, अब के जनरल स्मिथ सम्मुख था उसने मुकी खाई थी। काना और मंदरा सखियां रानी के संग आई थी, युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। पर पीछे ह्यूरोज आ गया हाय घिरी अब रानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आगे कवित्री कहती हैं कि अब जब रानी विजयी हो गई, आगे बढ़ चली, तो उनको इस समय फिर भी जो था अंग्रेजों ने सोचा कि किस प्रकार से उन्हें हराया जाए। युद्ध में रानी को विजय तो मिल गई, लेकिन अंग्रेजों की सेना ने आकर उन्हें फिर से एक बार घेर लिया। इस बार उनका सामना जनरल स्मिथ से था। रानी ने उसे भी हरा दिया। रानी के साथ उनकी दो प्यारी सखियां भी आई थीं, काना और मंदरा।
उन दोनों ने भी युद्ध की क्षेत्र में इतनी तबाही मचाई, खूब मारकाट मचाई, लेकिन पीछे से तभी यूरोज आ गया और रानी दोनों तरफ से घिर गई। बुंदेले हरबोलों के मुख से हमने सुना है कि रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों की तरह युद्ध किया करती थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया था यह संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहुतेरे होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंहनी, उसे वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। बच्चों, आगे बताती हैं कवयित्री कि इतना होने पर भी रानी रुकी नहीं। वो अपने शत्रुओं को मारती काटती हुई सेना को पार करके आगे जाने लगी, लेकिन तभी सामने एक बड़ा सा नाला आ गया। वो उसके लिए बहुत बड़ा संकट था, क्योंकि उनके पास अपना पहले वाला घोड़ा नहीं था। ये वाला घोड़ा प्रशिक्षित नहीं था, उसे ट्रेनिंग नहीं दी गई थी। तो जब उसने नाला देखा तो वो वहीं अड़कर खड़ा हो गया, नाला पार नहीं कर रहा था। इतने में जो सवार थे शत्रु के वो आ गए और उन्होंने रानी को घेर लिया और उस पर चारों ओर से वार करने लगे। रानी ने सिंहनी की तरह उनका मुकाबला किया, मानो एक शेरनी एक अपने शत्रुओं से लड़ रही हो। लेकिन वो बुरी तरह से घायल हो चुकी थी, वो जमीन पर गिर पड़ी और वीरगति को प्राप्त हो गई, यानी कि उनकी मृत्यु हो गई। हमने बुंदेले हरबोलों के मुख से सुना है कि एक ऐसी रानी थी जो वीर पुरुषों की तरह से अपने शत्रुओं से लड़ा करती थी। रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी, मिला तेज से तेज तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारी थी। हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी। दिखा गई पथ सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आगे कवयित्री कहती हैं कि रानी तो स्वर्ग सतार गई। उनकी जो चिता थी वो ऐसे लगती थी मानो कोई दिव्य सवारी हो जो स्वर्ग की ओर जा रही हो। वो उनकी जो आत्मा थी वो ईश्वर में जाकर मिल गई, परमात्मा से उनका तेज जाकर मिल गया। जिस समय उनकी मृत्यु हुई वो केवल तेईस वर्ष की थी। इतनी छोटी सी आयु में ऐसा लगता था उन्होंने सब कुछ पा लिया। मनुष्य के रूप में मानो वो एक अवतार लेकर आई थी और हमें स्वतंत्रता का रास्ता दिखाने के लिए आई थी। जो हमें सीख सिखानी थी वो सिखाकर चली गई। उन्होंने हमें बता दिया कि आज़ादी से बढ़कर कुछ भी नहीं है और देश जो है मातृभूमि है, उसकी स्वतंत्रता सबसे ज़्यादा प्रिय है। हमने बुंदेलखंड के बुंदेलों के मुख से सुना है कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों की तरह लड़ा करती थी।
जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, तेरा यह बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी, तो हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू तो अमिट निशानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी। आगे कवयित्री कहती हैं कि हे रानी, तुम स्वर्ग को चली जाओ, हम जो भारतवासी हैं वो हमेशा तुम्हारे कृतज्ञ रहेंगे, हम तुम्हारे हमेशा एहसान के तले दबे रहेंगे। जो तुम्हारा यह बलिदान है वो व्यर्थ नहीं जाएगा, उसने हमारे मन में स्वतंत्रता की जो आग है वो लगा दी है और तुम्हारा जो नाम है वो हमेशा के लिए हम सबके मन और मस्तिष्क में और इतिहास में अमर हो जाएगा। तुम खुद अपना स्मारक खुद ही होगी, तुम्हें हमेशा याद रखा जाएगा। हमने बुंदेलखंड के बुंदेलों के मुख से सुना है कि रानी लक्ष्मीबाई वीर पुरुषों की तरह युद्ध करा करती थी। तो बच्चों, ये तो थी बहुत प्यारी सी कविता जो कि हमारे मन में एक देश प्रेम की ऐसी आग जगाती है जिससे हमें यह पता चलता है, क्या हमें यह पता चलता है कि स्वयं से पहले राष्ट्र के बारे में हमें सोचना चाहिए। दुनिया में वही देश सबसे अधिक मजबूत होता है जिसके नागरिक अपने देश से सबसे अधिक प्यार करते हैं। माँ, मातृभूमि और मातृभाषा का कोई भी विकल्प नहीं है, यानी इनका स्थान कोई नहीं ले सकता। तो आइए संकल्प कीजिए कि आप अपने देश के लिए सब कुछ करने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे और अपने से पहले अपने देश के बारे में सोचेंगे। तो बच्चों, ये तो थी कविता। इस कविता के अभ्यास कार्य के साथ एक नई वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। विदा।